क्रिटिकल डैप्थ एंड मैक्सिमम डिश्चाज फॉर इवन स्पेसिफिक एनरजी जो काफी पूछा चाहता है उनिवर्सिटी के एक्जाम में तो चलो स्टार्ट करते हैं बट इससे पहले अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो ना देखा हूं बचो वाट इस स्पेसिफिक एनरजी को, खृटिकलड क्या होता है, खृटिकल वैलो सीटी क्या होती है, यह सारे रेलेशन अगर आपको अच्छे से समझने है तो वीडियो जरूर से देखना है और स्किलिंग मैंन अभी डिस्क्रिप्शन में दी है तो जाके देख लीजेए, चलो स्टार्ट करते है ब जहां Q क्या होता है बचो, Q is a discharge per unit width, समझ में आ रहा है, अब ही क्या होता है, कि जब specific energy minimum होती है, तब हमारा depth क्या होता है, depth equal to critical depth of flow होता है, जो हमने लास्ट वीडियो में देखा है, यानि y equal to yc, जल्दी से इस equation में सारा रख दीजे, यानि e की जगा लिखेगे हम e minimum, जहां y है, वहां लिखेंगे yc, तो चलो जल्दी से लिखे, e की जगा मैंने लिखा e minimum, जहां y, वहां y, यहां y, तो यहां भी y, इसे बोल दीजे, equation number 1, अभी हमें पता है, जो हमने डिराइव किया था, that critical depth equal to होता है, q square by g, whole raise to one third, q square by g, whole raise to one third, समझ में आ रहा है, तो अगर मैं क उसके power 1, यानि हो जाएगा yc cube equal to q square by g, समझ में आ रहा है, मुझे ये कुछ relation मिल चुका है, अभी क्या करना है, वो ही ध्यान से देखना है, बजो, यहां जो equation 1 में है, उसमें मुझे रखना है, यानि e की जगा, e minimum as it is, yc को भी ऐसे का, ऐसे रखेगे, समझ में आ रहा है, पर मुझे क्या दिख रहा है, यहां ध्यान से देखें, यहां कुछ है, q square by g, q square by g, तो यह क्या है, q square by g की जगा हम क्या लिख सकते है, yc cube, यानि इसकी जगा मैं लिखूंगी अभी yc cube, और नीचे तो already 2 yc square थाई, समझ में आ रहा है, नीचे तो 2 yc square थाई, यानि यह yc Jonesy Cube जो मैं लाई, और यह है 2 yc square, समझ में आ रहा है, यह cube और यह yc square यानि यह cancel हो जाएगा, तो उपर सिर्फ बचेगा सिर्फ yc, क्या बचेगा सिर्फ yc और नीचे 2, समझ में आ रहा है, तो यह yc तो थाई, Etn, प्लस yc by 2, समझ में आ रहा है, यानि यह क्या यानि मुझे रिलेशन अभे मिल चुका है for minimum specific energy and critical depth of flow के बीच में यह relation है यानि कि e minimum equal to होता है 3 by 2 yc और इससे उल्टा करें अगर आप yc को subject बना है तो yc equal to होता है 2 by 3 minimum यह जो है बच्चों यह याद रखना यह काफी mcq में पूछा जाता है competitive exam में तो आपको यह याद रखना रिलेशन तो अभी हमने find कर लिया है expression for minimum specific energy in terms of critical depth अभी जल्दी से find करते है maximum discharge for given specific energy तो बच्चों maximum discharge find करते हैं तो हमें पता है क्यों equal to होता है ए भी फिर हमने आगे भी लिया था कि एक rectangular channel जिसकी depth of flow है y फिर यह है इसकी width b बच्चों अगर आपको अच्छे से समझना है तो पूरे video जो continue जो हो रहे उसी series में आपको देखने है तो यह है बच्चों यानि area equal to होगा b into y, b into y समझ में आ रहा है अभी गलती से भी क्या होगा कि आप पूरे क्या है कि गलती कर लेंगे कि अभी क्या करेंगे q by b यानि madam q by y अरे ऐसा नहीं करना हम कुछ अलग derive कर रहे है समझ में आ रहा है तो अभी इसको ऐसे रहने दो यानि हमें मिल चुका है v equal to q by by v equal to q by by समझ में आ रहा है तो यह हो गया अभी हमारा equation क्या है energy का e equal to y plus square by 2g यह तो हमने क्या किया था यह हमने y किया था कि जब हमने क्या किया इस वी के जगा इस वी की जगा हमने q by y लिखा तो इस तरह का equation आता है बट basic equation तो ऐसा ही था ना specific energy का y plus square by 2g तो यह difference आपको समझना यहां हम उसको क्या करते है पुरा उसका जो है वी equal to q by y लिखके use करते है और यहां हम direct use कर रहें for maximum discharge find करने के लिए यानि y plus square by 2g अब ही क्या होगा y को इस side ले आओ यानि e minus y equal to हो गया क्या हो गया वी की जगा मैंने लिखा q by by q by by यानि वी की जगा है q by by तो वी square equal to क्या होगा q square by b square y square समझ में आ रहे है तो मैंने b square की जगा लिख दिया q square b square y square और 2g तो थाए समझ में आ रहे है कुछ ने किया इसको इस side ले आए और b की हमने value लिख दिया आप है समझ में आ रहे है अभी q square को subject बनाए इसको subject बनाए यानि होगा cross multiplication यह जो है सारा उटके इस side आ जाएगा यानि q square equal to हो जाएगा 2g b square y square into e minus y समझ में आ रहे है समझ में आ रहे है बचो तो यह हो गया अभी मैंने कुछ ने किया अभी मैंने ऐसा किया कि यह जो y square है इसको उठा के अंदर ले ले ब्रेकेट के यानि q square equal to 2g b square as it is और यह y square को मैंने ले लिया अंदर यानि होगा e y square minus y तो था और y square आया यानि मिला कि हुआ y cube समझ में आ रहे है अभी मुझे कुछ ने करना दोनों side मैं क्या करूंगी root यानि यह हो जाएगा q यह b square उसका हो जाएगा b और यह चला जाएगा अंदर यानि under root 2g e y square minus y cube अभ हमें यह पता चल रहा है क्योंकि अभी हमें find क्या करना है maximum discharge तो यह relation proportional का है यानि अगर discharge यह जो है उसको maximum होना हो तो यह value भी कैसी होनी जाहिए maximum तो पहले हम करते हैं कि यह जो हमारी पास value है इसका हम with respect to y करते है differentiation समझ में आ रहा है तो हमने किया इसका differentiation d by dy bracket में लिखा e y square minus y cube equal to 0 equal to 0 लिखना ना भूले करे differentiation इसका क्या होगा e is constant और y square का होता है 2y और y cube का का होगा 3y square और minus यहाँ जो लिखना ना भूले equal to 0 अभी मैंने क्या क्या है इसको side यानि 2y equal to 3y square अभी दोनों side एक y y will cancel यानि यहाँ हो गया t 2e और यहाँ क्या हो गया 3 into y 3 into y क्योंकि एक y cancel हो जुका यानि e equal to मुझे मिला 3 by 2 into y 3 by 2 into y यह इसे बोल दीजे small equation number 2 तो यह हमें तो कुछ ऐसा मिला form में अभी हमने करना है compare क्या तो हमें क्या मिला था जो हमने expression find किया था for minimum specific energy in terms of critical depth that यहां मैंने लिखा that e minimum equal to हमें मिला था 3 by 2y सी और अभी जो हमने किया उससे हमें मिला e equal to 3 by 2y अभी दोनों को compare करें क्या दिख रहें आपको देखे द्यान से क्या दिख रहा है मुझे यह समझ में आ रहा है कि जब e equal to e minimum होगा यानि जब हमारी specific energy क्या होगी minimum specific energy होगी तब y यानि depth of flow हमारा क्या होगा क्या होगा critical depth होगा तो यह हमें relation मिला यानि अभी इसका answer लिख रहा है यहां लिखके अभी answer पूरा नहीं कर देना आपको जो पूछा गया है वो उसको sentence के form में भी लिखना है बचो भूले ना ऐसा तो आपको लिखना है that for maximum discharge for maximum discharge the specific energy should be minimum for maximum चलो मैं लिखती हूँ आपको अच्छे से लिखना है for maximum discharge the specific इसकी condition number one that specific energy should be minimum and this depth of flow and the depth of flow should be critical यानि condition number one and two अगर यह हुआ तभी maximum discharge मिलेगा हमें क्या चाहिए कोई भी channel है किसी भी तरह का open channel flow हो हमारा क्या रहता है aim कि हमें maximum discharge चाहिए समझ में हमें क्या चाहिए maximum discharge चाहिए तो maximum discharge के लिए हमने find key condition क्या मिली हमें कि जब specific energy minimum होगी और depth of flow critical होगा तभी हमें मिलेगा maximum discharge अभी last में हमें draw करना है यह graph discharge वर्सिस यह depth of flow समझ में आ रहा तो इसका graph कुछ ऐसा मिलेगा समझ में आ रहा यह point है कि concept वही c वाला point जो हमने last video में देखा जहां पर क्या होती है जो specific energy होती है क्या होती है e minimum होती है और यह जो depth होती है उसे क्या मुलते है critical depth और जिसका relation हमने यहाँ पता चला है क्या यह रहा e minimum equal to 3 by 2 yc तो yc को subject बनाए तो होगा 2 by 3 e minimum वही मैंने यहाँ लिखा yc equal to होता है 2 third e minimum और फिर यह है हमारा maximum flow यानि यह हमारा critical flow critical flow से नीचे जो हमने last video में देखा है यानि super critical के लिए होता है fr greater than 1 और sub critical के लिए होता है fr less than 1 और आपको उपर दिखाना भी है कि यहाँ है maximum discharge क्योंकि horizontal direction यानि x-axis पर हमने दिखाया है discharge समझ में आ रहा है तो I hope बचो आपको यह अच्छे से समझ में आया है वीडियो को like करे, share करे and subscribe करना ना भूले